Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Vision Ias के Current AffairsJo कि हमारे नवंबर मंथ की है। तो यहाँ पे हमने सारे टॉपिक्स को कंप्लीट कर ली है। आज आपका एक कल्चर का लेसन मिलेगा, इसी के साथ आप लोग को यहाँ पे, अ, स्कीम्स की भी लेसन मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज आप लोग का जो मेंस क्वेश्चन आंसर राइटिंग चलता है यहाँ पे, जो हमारे ग्रुप से जुड़े हुए उनके लिए यहाँ पे आज फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स क्वेश्चन है। ये जी एस टू की मैं प्रैक्टिस करने के लिए दे रही हूँ। तो चारों जो पेपर है G S one, G S two, G S three, G S four, previous year questions को जरूर सॉल्व कीजिए। और अभी तक आपने काफ़ी मेहनत की है, अक्टूबर मंथ से आप लोग लिखना स्टार्ट किए हो और जनवरी आ चुका है, तो इसको ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि कहीं पे भी एक बार लिखने का कोशिश कीजिए, देखिए कि किस तरीके से लिख पा रहे हैं आप लोग, यहाँ पे क्वेश्चन को समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो, कि क्या रिक्वायरमेंट है यहाँ पे। और 150 वर्ड्स में लिखना है, 10 मार्क्स की ये क्वेश्चन है। जब असली में आप UPSC के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे ना, then you feel different. ठीक है, देखिए जो रियल गेम होता है वो कहीं ना कहीं आपको अलग देखने को मिलेगा, जितनी भी चीज़ें आपने प्रैक्टिस करी है। तो थोड़ी सी अलग चीज़ों के लिए आपको क्या करना होगा कि उसी के सेम पैटर्न को आपको उठानी होगी, यानी कि UPSC के प्रीलिम्स की जो, अ, मेंस की जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको ज़रूर देखिए। तो ये तीनों क्वेश्चंस का ज़रूर लिखिएगा आप लोग। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड की भी आंसर्स बहुत अच्छे लिखे थे, कुछ कॉपी बच गए हैं, चेक करना, वो चेक करके आप लोग को मिल जाएगा आज। इसको भी ज़रूर लिखिएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, तो I hope कि आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होगी। और जो कोई हमारे इनिशिएटिव के साथ जुड़ना चाहते हैं उनके लिए एक छोटी सी न्यूज़ है कि आप लोग बस यहाँ पे, अ, इस जीमेल आईडी पे मेल करके आप लोग डिटेल यहाँ पे पता कर सकते हो। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आइए एक रिवीजन हो जाएगा आपका कल्चर में। अ, ये हमारा एक टॉपिक है All India Trade Union Congress. तो आप लोग को याद आ रहा होगा, अभी हम लोग इसके बारे में इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये हंड्रेड ईयर्स हो चुका है नवंबर मंथ में। ठीक है, तो इसको प्यार से ए I T you see भी कहते हैं। इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? तो 1920 में। किसके द्वारा इसको फॉर्म किया गया था? तो ये जो आप लोग पढ़ते हो बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय के द्वारा। साथ ही यहाँ पे कुछ और भी थे, जोसेफ जी थे, दीवान चमान भी थे। तो ये सब नाम भी आपको याद रखना है। मेनली आपको याद रखना है कि All India Trade Union Congress किसके द्वारा फॉर्म किया गया था? तो बाल गंगाधर तिलक एंड लाला लाजपत राय। ओके, साथ ही साथ आप देखो कि लाला लाजपत राय जो है वो फर्स्ट प्रेसिडेंट, यानी कि इसके All India Trade Union Congress के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे यहाँ पे? तो लाला लाजपत राय। और दमन चमन लाल की बात करें तो ये पहले यहाँ पे जनरल सेक्रेटरी थे। सी आर दास, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, इन ये भी यहाँ पे जो है प्रेसिडेंट जैसा रहे, यानी कि इनके बाद जो है इन सारे लोगों का भी नाम आया है। तो कहीं पे भी आपसे पूछा जा सकता है, UPSC ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन तो नहीं पूछती है, लेकिन हाँ इनडायरेक्ट आपसे पूछ सकती है कितने लोग जो है ना ये और इस ऑर्गेनाइजेशन के, इस यूनियन कांग्रेस के जो है प्रेसिडेंट रहे हैं। तो याद रखना है, पहले तो लाला लाजपत राय थे, उसके बाद सी आर दास, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, इनका भी नाम याद रखना है। गया सेशन की बात करें कांग्रेस का, जो कि 1922 में था, इनके इसमें welcome हुआ था कि क्या क्यों हम लोग को यहाँ पे जो है ना ए I T you see का फॉर्मेशन करना है। और एक कमेटी बनाया गया था जो कि इसको असिस्ट की थी, यानी कि इस ऑर्गेनाइजेशन को देखकर कहा गया था कि हाँ ठीक है, इसका गठन कर लेना चाहिए। बाद में ए I T you see को यहाँ पे स्प्लिट कर दिया गया, दो भाग में बांटा गया। 1929 में ये आपका नेशनल ट्रेड यूनियन फेडरेशन बन गया और 1931 में ये रेड ट्रेड यूनियन कांग्रेस बन गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप लोग देखोगे जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तो ए I T U C के द्वारा काफ़ी अच्छा खासा रोल प्ले किया गया था। किसमें? तो world federation of trade union के फाउंडेशन में। तो ये भी चीज़ें ध्यान रखनी है आपको। ये सारे फैक्ट्स है, इसमें आपको समझने का कुछ भी नहीं है, आपको रट्टा मारना ही है, ठीक है। आइए कुछ और ट्रेड यूनियन के बारे में देख लेते हैं और लेबर यूनियन के बारे में जो कि फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम में था। एक तो था बॉम्बे मिल हैंड्स एसोसिएशन जिसका फॉर्मेशन 1819 में हुआ था और ये एन एम लोखंडे के द्वारा किया गया था और ये फर्स्ट वर्कर ऑर्गेनाइजेशन के एज में था। पहला आप लोग देखोगे कि जो registered organised trade union India में था वो मद्रास लेबर यूनियन था और ये बीपी वाडिया के द्वारा ये आपका इस यूनियन को बनाया गया था कब? तो 1918 में। 1920 में क्या हुआ? अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन का फाउंड किया गया और ये किसके द्वारा किया गया? तो ये सारा भाई थे, इनका नाम याद रखना है। साथ ही कुछ और वर्कर यहाँ पे एसोसिएशन था इस समय, जो कि आप लोग कुछ कुछ नाम देख सकते हो। हालांकि ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्वेश्चंस पूछा तो नहीं जाएगा, क्योंकि क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो ए I T U C के साथ ही पूछा जाएगा। क्या क्या फैक्टर्स है जिसके कारण ये ट्रेड यूनियन का फॉर्मेशन हुआ? सबसे पहला तो है कि वर्ल्ड लेबर मूवमेंट का इन्फ्लुएंस था यहाँ पे, क्योंकि रशियन रिवोल्यूशन आपने देखा 1917 में हुआ, जो कि एक ग्रेट इम्पेटस है हमारे इंडियन लेबर मूवमेंट के लिए और यहाँ पे वर्किंग क्लास के लिए एज ए वर्किंग क्लास, ठीक है, ये यहाँ पे काम करते थे पीजेंट्री के साथ और साथ ही साथ जिनके द्वारा यहाँ पे पहली बार ये पावर जो है कैप्चर किया गया। तो पहली बात यहाँ पे क्या है, क्या यहाँ पे फॉर्मेशन, क्या क्या फैक्टर्स है, तो वर्ल्ड लेबर मूवमेंट के द्वारा ये इन्फ्लुएंस हुआ। सेकेंड कि इंडस्ट्रियल अनरेस्ट है, यानी कि बॉम्बे में जो स्ट्राइक्स हुआ था ये सारे वर्किंग आवर्स के अगेंस्ट में। <clears throat> पे, पे, यहाँ पे आप लोग देखो कि आज के भी डेट में आप लोग देख रहे थे कि जितने भी लेबर माइग्रेशन रिवर्स माइग्रेशन हुआ था जब वो अपने गांव वापस लौट गए थे लॉकडाउन के टाइम में, लेकिन जब लॉकडाउन ओपन हुआ तो सारे मजदूर जो है ना वापस से बिहार यूपी से निकल गए, दूसरे दूसरे राज्य में चले गए। क्यों चले गए? क्योंकि उनको अपने गांव में जॉब नहीं मिला। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि जब वो दूसरी जगह गए, जैसे कि आप लोग देखो कि उड़ीसा गए, आंध्र प्रदेश गए, महाराष्ट्र गए, एमपी गए, तो कुछ राज्य के ऐसे वहाँ के गवर्नमेंट थे जिनके द्वारा ये कहा गया कि जो वर्किंग आवर है लेबर का वो बढ़ा दिया जाएगा, लेकिन उनकी वेजेस नहीं बढ़ा दी जाएगी, बढ़ाई जाएगी। आठ घंटे एक स्टैंडर्ड टाइम है काम करने का, लेकिन उनका था कि बारह घंटे काम करेंगे, लेकिन उसके अकॉर्डिंग उनको वेजेस भी नहीं देंगे। तो ये आज की डेट में भी चलते आ रहा है। तो अब आप यहाँ से समझ सकते हो कि आज की डेट की जो स्थिति है वो हमारे पहले की स्थिति से कोई ज़्यादा चेंज नहीं आया है। हालांकि इसको जो है देखेंगे कि कैसे किया जा रहा है, लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान रखिए कि यही चीज़ें उस समय भी हो रही थी कि लेबर से बहुत ज़्यादा काम बढ़ कराया जा रहा था, लेकिन उस हिसाब से उनको वेजेस नहीं दी जा रही थी। तो ये भी एक रीज़न था कि इस तरीके का ट्रेड यूनियन हो जिसमें कि इस मुद्दे पर भी बात किया जाए। साथ ही ऑपरेशन और एक्सप्लॉयटेशन था, ब्रिटिश रूल के अंदर तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन किया गया, सारी चीज़ें तो इन्होंने बर्बाद ही करके रख दी। हमारे इंडिया की primary sector, tertiary sector, secondary sector सब तो ब्रिटिश बर्बाद करके ही चला गया। तो यही चीज़ें थी, एक्सप्लॉइट बहुत ज़्यादा किया जा रहा था। और एक्सप्लॉइट करने के लिए ऐसा भी नहीं है कि कोई एक आ, किसी भी पर्टिकुलर वर्कर्स को किस किसी भी पर्टिकुलर सेक्शन को इन्होंने टारगेट किया नहीं, एक्सप्लॉइट किया, सबको किया, चाहे वो बच्चे हो, चाहे वो बड़े हो, चाहे बूढ़े हो, चाहे यहाँ पे महिलाएं हो, चाहे और भी जितने फील्ड के जो वर्कर्स हो, सबको इन्होंने जो है एक्सप्लॉइट किया। साथ ही नेशनल फ्रीडम मूवमेंट भी था, यानी कि ट्वेंटी सेंचुरी में आप स्टार्टिंग में देखोगे कि कुछ लेबर्स का पार्टिसिपेशन था फ्रीडम मूवमेंट में, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहा था। क्योंकि सबसे पहले आप देखो कि स्वदेशी मूवमेंट निकल कर आया था, क्यों? क्योंकि बंगाल को विभाजित किया जा रहा था। तो बंगाल को विभाजन करने के बाद स्वदेशी मूवमेंट आया, उसमें आप लोग आपने देखा होगा कि बच्चे भी उसमें पार्टिसिपेट किए थे, विमेन भी पार्टिसिपेट की थी। लेकिन इसके बाद धीरे धीरे और भी मूवमेंट स्टार्ट हुआ, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ, उसके बाद आपका चंपारण मूवमेंट हुआ, आ, वो जो as a civil disobedience movement, उसके बाद आपका जितना भी मूवमेंट होता गया, लास्ट में चलकर जब क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में आया, तब आपने देखा होगा कि मास पार्टिसिपेशन था, यानी कि हर एक तख्ते के लोग वहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे थे और हर किसी को ये जागरूकता हो गई थी कि अब जो है आज़ादी लेके रहना है। तो इसलिए इस तरीके का फ्रीडम मूवमेंट जो है वो बढ़ते जा रहा था। तो इसलिए यहाँ पे ट्रेड यूनियन भी बनाया गया, क्योंकि नए नए ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्मेशन हो रहा था। हर एक गुट के लोग जो जिनका अपना खुद का सोच था, जो कि अपने हिसाब से वो इंडिपेंडेंस और भारत को स्वतंत्र करना चाह रहे थे, तो वो छोटे-छोटे गुटों में बढ़ते जा रहे थे और इस हिसाब से जो है हमारा मास पार्टिसिपेशन हुआ और इस तरीके से जो है हम लोग यहाँ पे इंडिपेंडेंस लिए। तो ये छोटी सी न्यूज़ थी, थोड़ी सी ये स्टैटिक है, ये हालांकि आपने हिस्ट्री में भी पढ़ रखा है, बट यहाँ पे थी तो मैं आपको रिवाइज़ करा दी, ठीक है। तो आज के लिए इतनी, अभी मिलते हैं नेक्स्ट, आप लोग को गवर्नमेंट स्कीम्स भी देखने को मिलेगा, फिर ये ओवर हो जाएगा। I think कि कल फोर्टीन फिफ्टीन तक जो है मैगजीन अपलोड हो जाते हैं दिसंबर के, तो जब भी अपलोड हो जाएंगे उसकी लेसन आप लोग को मिलने लगेगी। सो, अगर अच्छा लगता है लेसन तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, और फिर भी कोई डाउट कोई सजेशन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, एंड मेक श्योर कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। Thank you.